सब्सक्राइब कीजिए Techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, Techno Vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली ओप्पो वालों ने अपने Oppo F19 Pro Plus के अंदर ColorOS 12 का C.28 का New update जो है रोलिंग आउट करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरे के पूरे कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही ColorOS 13 का अर्ली एक्सेस या अल्फा अपडेट कब तक देखने को मिलेगा, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर फीचर्स और बग्स के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल देख सकते हैं, जहाँ पर आपको ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और Oppo F19 Pro Plus का मॉडल नंबर CPH2213 देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको C.28 का New update देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है 1.22 GB का है और ये आपको ColorOS 12.1 के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर आपको फिफ्थ अक्टूबर 2022 के साथ करेंट मंथ का latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों जो ऐप्स ओपनिंग क्लोजिंग है उसको भी यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको बेटर ऐप्स ओपनिंग क्लोजिंग देखने को मिलता है। इसके साथ ही दोस्तों कोई कोई यूजर को काफी ज्यादा लेगिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। दोस्तों इस अपडेट को करने के बाद मेरे को अभी तक कोई भी लेगिंग इशू देखने को नहीं मिला है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो नेटवर्क के अंदर यहाँ पर दोस्तों जियो सिम जो है लगा रहता है, फिर भी 5G network जो है दिखाई नहीं देता था, शो नहीं होता था। आई मीन फोन में 5G network का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता था, तो उसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको 5G network का सपोर्ट प्रॉपरली देखने को मिलता है।
यहाँ पर आप देखेंगे सेटिंग के अंदर, मोबाइल नेटवर्क के अंदर एडवांस सेटिंग में यहाँ पर आपको 5G नेटवर्क मोड देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको NSA मोड और NSA plus SA मोड देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर आप NSA मोड सेलेक्ट करते हैं तो आपको केवल 5G नेटवर्क का ही सपोर्ट देखने को मिलता है, और अगर आप NSA प्लस SA करते हैं तो आपको 5G और 4G दोनों का नेटवर्क जो है प्रॉपरली देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर 5G नेटवर्क का फुल सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो फिंगरप्रिंट के अंदर यहाँ पर दोस्तों काफी सारे ऐसे यूजर थे जिसका जो फिंगरप्रिंट है वो प्रॉपरली रिकॉग्नाइज नहीं कर पाता था, जिसकी वजह से फिंगरप्रिंट से अनलॉकिंग करने में प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको क्विक फिंगरप्रिंट अनलॉकिंग देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपके फोन का स्क्रीन ऑफ होने के लिए ब्राइटनेस जो है लो होता है, डिम होता है या फिर हाई ब्राइटनेस होता है तो उस टाइम पर फ्लिकरिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। अभी दोस्तों अगर आप ब्राइटनेस कम करते हैं या ज्यादा करते हैं तो आपको कोई भी फ्लिकरिंग इशू देखने को नहीं मिलता है, तो इसे भी फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो अगर दोस्तों आप रिसेंट टास्क से ऐप्स वगैरह क्लोज करते थे या फिर क्लियर रिसेंट टास्क करते थे तो उस टाइम पर डिस्प्ले इशू देखने को मिलता था, तो उसको भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप रिसेंट टास्क से कोई सा भी ऐप्स क्लियर करते हैं या क्लोज करते हैं तो आपको प्रॉपरली वर्किंग देखने को मिलता है, कोई भी डिस्प्ले इशू देखने को नहीं मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो नेटवर्क के अंदर यहाँ पर दोस्तों कोई कोई यूजर को जो है नेटवर्क का प्रॉब्लम देखने को मिलता था और किसी किसी यूजर को वोल्टी प्रॉब्लम देखने को मिलता था। वोल्टी जो है या फिर नेटवर्क जो है बार बार अप डाउन होता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको प्रॉपरली वोल्टी और नेटवर्क जो है स्टेबल देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है ये पहले से बेटर देखने को मिलता है। पहले जो बैटरी ड्रेनिंग प्रॉब्लम होता था उसको यहाँ पर फिक्स करके बैटरी बैकअप, बैटरी यूजेस को इम्प्रूव कर दिया है, जिससे कि अब आपको better battery backup, battery usage देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों जो चार्जिंग स्पीड है वो भी यहाँ पर सही देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिलता है।
एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर जो गेम परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर देखने को मिलता है। पहले जो गेम में बीच बीच में फ्रेम ड्रॉप इशू और जिटर इशू देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके गेम के परफॉर्मेंस को बूस्ट कर दिया है, जिससे कि अब आप गेम खेलते हैं, गेम प्ले करते हैं तो आपको बेटर गेम प्ले देखने को मिलता है। हालांकि दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो यहाँ पर आपको हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। एंड गाइस बात की जाए Oppo F19 Pro Plus के अंदर ColorOS 13 based on Android 13 का अर्ली एक्सेस अल्फा अपडेट या फिर बीटा अपडेट कब तक देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर Oppo के ऑफिशियल रोड मैप के अनुसार Oppo F19 Pro Plus को नवंबर 2022 में आई मीन नेक्स्ट मंथ देखने को मिलेगा, जो कि हमें फिफ्टींथ नवंबर से ट्वेंटी नवंबर के बीच में देखने को मिलेगा। मे भी हो सकता है दोस्तों आपको पहले मिल जाए, लेकिन आपको नवंबर के मंथ में देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों नवंबर का रोड मैप जो आएगा उसमें मैं आपको वीडियो बनाकर कंप्लीट बता दूंगा, तो उसके लिए स्टे ट्यून कीजिएगा। तो ये रहा दोस्तों इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो कौन-कौन से बग्स देखने को मिलता है, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।